नमस्कार, News Broadcast चौबीस देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ करण खुराना। हरियाणा के nuh में हुई हिंसा के मामले में अब congress विधायक maman khan की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई है। दरअसल nuh दंगे को लेकर SIT की टीम maman khan से कल यानी इकतीस अगस्त को पूछताछ करेगी। हालांकि तीस अगस्त यानी आज ही SIT की टीम को maman khan से पूछताछ करनी थी, लेकिन firozpur jhirka से विधायक maman khan अपने घर पर मौजूद नहीं मिले और उनके घर पर ताला लगा हुआ था, जिसके बाद अब maman khan को इकतीस अगस्त को हाजिर होने के लिए नोटिस जारी किया गया है। बता दें, firozpur jhirka के डी एस पी सतीश कुमार SIT के प्रमुख है और उनकी मौजूदगी में ही विधायक maman khan से पुलिस कई सवालों पर जवाब मांगेगी। पुलिस ने सवालों की एक लंबी चौड़ी लिस्ट तैयार कर ली है, यानी कई बड़े सवाल maman khan से पूछे जाएंगे कि आखिर उन्होंने प्याज सी फोड़ देंगे जैसे धमकी भरे बयान विधानसभा में क्यों दिए और इस हिंसा में उनकी क्या भूमिका रही। ऐसे तमाम सवालों का जवाब अब maman khan को देना होगा, जिसके बाद इस हिंसा से जुड़े कई बड़े खुलासे हो सकते हैं, क्योंकि हरियाणा सरकार का भी साफ तौर पर कहना है कि maman khan ने ही mewat में हिंसा को भड़काने का काम किया। गृह मंत्री anil vij ने तो यहां तक दावा किया है कि अट्ठाईस, उनतीस, तीस जुलाई को विधायक maman khan जहां पर भी गए थे वहां इकतीस जुलाई को ब्रजमंडल यात्रा के दौरान हिंसा हुई थी। इसके अलावा हरियाणा सरकार का भी ये कहना है कि सोशल मीडिया पर भी विधायक maman khan ने एक भड़काऊ पोस्ट किया था, हालांकि बाद में उन्होंने ये पोस्ट डिलीट कर दिया था, ये दावा किया है हरियाणा सरकार ने। ऐसे में इन तमाम सवालों के जवाब खुद SIT maman khan से जानेगी। फिलहाल देखना होगा कि जब कल maman khan से पूछताछ होती है तो maman khan इन सवालों का कैसे सामना करते हैं और क्या कुछ नए खुलासे होते हैं nuh हिंसा मामले में। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे News Broadcast चौबीस। नमस्कार।